तो यह डेकॉर बनाने के लिए मैंने कुछ ऐसे चिप्ट काप यूज किया है यह आपको अपनी जो दवाई की बॉटल होती है उसके उपर आपको यह मिल जाएगा फिर उसको और अच्छे से मैंने पतला किया है इसको आप एकशन है कि आप इसके टेक्श में कर सकते हो इसके जगा पर नहीं तो मैंने घ्रक है उसक कर लिया को रहुत कर लिधर में वितलाने से की ज़ हैं डिजैन भंगा जबाझत इसलिए मैंने जरोगा की डिजाइन बना दी है आप इसकी जगर पे अपना फोटो फ्रेम भी बना सकते हूं फिर मैंने अपना जो हैंड मेट ग्लू है उसकी डिस्कुप्शन में दे दूंगे आप हहां से सिख सकते हो फिर मैं उसको यूज करके जो चिप्त है उसको स्टिक क सकते हो फिर यह सूखने के बार कुछ ऐसा दिखेगा और फिर मैंने इसको जो है एक्रिलिक कलर यूज करके मैंने इसको प्रेंट किया है अगर आपके पास मैंने ना जो बैग्राउंड है वह ब्लैक कलर कहता इसलिए उसके उपर मैं कुछ और पेंट करूंगी तो वह अच अगर आपको पसंद आया तो चाल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें फिर मैंने मोटे वाले मिरोर को यूज करके प्लीज आप गोल ही चिप्ट बनाओ आप चाहे तो इसे ट्राइंगल या तो स्कूर शेप की कोई भी शेप की ऐसे मेरा चीप्ट है उसको यूज कर सकते हो और फिर मैं मिरोर लगाने के बाद वो कुछ ऐसा दिखेगा फिर मैंने कौन बना के जो अंदर की मिरोर है उसको इसी फ्राइडे का मेरा अगला जो वीडिया है ना वह बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है प्लीज आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करें बेल आइकॉन बिलकुल दबाएं क्यूंकि उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें के बीच में मैंने पत्ती वाले मिरर यूज किया है और आप अपने हिसाब से कोई भी मिरर यूज कर सकते हो मैं 12 मिरर सेट का जो लिंक है मिरर का वो दे दूंगे आप वहां से पर्चिस कर सकते हो नहीं तो सेपरेट सेपरेट भी आप देख सकते हो अपने हिसाब से फिर मै यहां से मैंने इसी शेप के बड़े वाले साइज के मिरर्र य Slow किया है क्योंकि जो मेंने लिए है वो कुणल प्राइब की अगर थे क्या है तो नी इस थे में छोटे मीरर युस करके उसके उपर मैंने उसी साइज के बड़ी यूज वाल य्यूस किये है अलavez तो यह रहा हमारा डेकर रेडी है बिल्कुल रेडी है अगर आपके पास ऐसे मिरिल्स नहीं है तो आप ऐसे स्टोन यूज़ कर सकते हो गुल्डन वाले मैं पहले इसी को यूज़ कर रही थी लेकिन मेरे जो वीडियो में एक मखी बहुत परशान कर रही थी उसको इग्णोर करें प्लीज